Hello friends, welcome to Gargi classes. Date आज की 3 जून 2021 और देख लेते हैं Indian Express के editorial और Idea पेज से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो अभी हम डिस्कस करने वाले हैं। फर्स्ट आर्टिकल जो हम डिस्कस करेंगे वो है आपके सामने ये how to restart schools. Detail में जानेंगे, सजेशन दिए जा रहे हैं राइटर के द्वारा, अच्छे सजेशंस हैं। दूसरा आर्टिकल हम जो देखेंगे वो है The Real test. अभी जो सीबीएसई के द्वारा ट्वेल्थ क्लास के एग्जामिनेशंस को स्क्रैप कर दिया गया है उसको लेकर के आर्टिकल है और कुछ और सजेशन दे रहे हैं यहाँ पर एडिटर कि क्या किया जा सकता है फ्यूचर में जिससे कि बोर्ड एग्जाम्स को आप रिप्लेस कर सको, क्योंकि मार्क्स ओरिएंटेड Education कुछ ज़्यादा ही चल पड़ी है। देखेंगे इस आर्टिकल को। इसके अलावा हम जो आर्टिकल नेक्स्ट डिस्कस करेंगे लास्ट में जिस लेंगे फुल, uh, Fuel for growth. इस आर्टिकल में जानेंगे कि अभी फिस्कल डेफिसिट जो है सरकार ने बहुत हद तक कम किया है, या फिर बहुत हद तक तो नहीं कहेंगे, मतलब जितना डर था उससे थोड़ी सी कम रही है फिस्कल डेफिसिट। ऐसे में फिस्कल सपोर्ट देने की कोशिश करनी चाहिए। तो जो इनडायरेक्ट टैक्स है, डायरेक्ट टैक्स है, वो कलेक्शन थोड़ा ज़्यादा हुआ है उस पॉइंट ऑफ व्यू से इस आर्टिकल में लास्ट में जिस्ट लेंगे इस आर्टिकल का। इस आर्टिकल को हम डिस्कस नहीं करेंगे। और आगे अगर दूसरे पेज पे चलें तो Idea पेज पे सिर्फ एक आर्टिकल डिस्कस करेंगे, that is downplaying the external threat. इस आर्टिकल में हम देखो यहाँ पर पॉलिटिक्स भी है थोड़ी सी, पर हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट है वो एक टाइमलाइन आपको समझ में आएगी इस आर्टिकल के थ्रू, जिसमें हम ये जानेंगे कि इंडिया की फॉरेन पॉलिसी कैसे डेवलप हुई है पिछले दो दशकों में, है ना, 2000 के बाद से लेकर अब तक की बात करेंगे, जानेंगे इस आर्टिकल के थ्रू। ठीक है, तो ये हमारे पास में तीन आर्टिकल मेन है, एक का जिस लेना है, चार आर्टिकल से देखते हैं डिटेल में। फर्स्ट आर्टिकल है how to restart schools. Article लिखा गया है यहाँ पर आ, समीर के ब्रह्मचारी के द्वारा। ये सीएसआईआर से एसोसिएटेड पर्सनालिटी हैं। इन्होंने ये बत, ये बता रहे हैं यहाँ पर कि पेंडेमिक ने इंडियन Education सिस्टम को बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब किया है, बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब किया है। ऐसे में एक तरफ तो Education रुक गई, तो दूसरी तरफ जो एग्जिस्टिंग डिजिटल डिवाइड है कि जिनके पास में इंटरनेट है, जिनके पास में इंटरनेट नहीं है, जिनके पास डिजिटल मतलब एक्सेसिबिलिटी है, किनके पास नहीं है, तो वो गैप भी कहीं ना कहीं बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। तो गवर्नमेंट ने अपनी तरफ से देखो शुरुआत में कोशिश की कि कैसे भी करके ज़िंदगियां बचाई जाए इस बीमारी से, और दूसरी फोकस करी सरकार ने लाइवलीहुड की, कैसे भी करके खाने पीने की व्यवस्था तो एटलीस्ट बनी रहे, चाहे प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना की बात करो या सरकार के द्वारा जो पेंशन स्कीम्स हैं उनमें रिलैक्सेशन देना, या फिर कैसे भी करके लोगों को जो लॉस हो गया है इस बीमारी के चलते, उनके जॉब्स छूट गए हैं, उन जॉब्स को मेंटेन करने के लिए, या फिर जो एम एस एम ईज़ हैं उनके लिए फंड्स की अवेलेबिलिटी कराना, उन चीज़ों में लाइव्स और लाइवलीहुड के बारे में सोच लिया। अब बात ही आ जाती है कि फर्स्ट और सेकंड वेव दोनों में अगर एक चीज़ निकल के आ रही है तो वो है Education, क्योंकि हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर और वैक्सीनेशन के ऊपर तो सरकार ने बहुत जोर दे लिया, बट एक Education पे अगर हम ध्यान नहीं देंगे तो आज की जो जनरेशन है जो कि टेंथ ट्वेल्थ क्लास को पास कर रही है, वो जनरेशन अपनी प्रोडक्टिविटी का बेनिफिट हमारे कंट्री की ग्रोथ को नहीं दे पाएंगे। तो ऐसे में इनका फुल पोटेंशियल एक्सप्लोर होना बहुत ज़रूरी है। तो देखो, वैसे तो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन के लिए गवर्नमेंट ने अपनी तरफ से बिल्कुल ओपन रखा है कि कैसे भी करके आप प्लान बताओ, सजेशंस आएंगे, Discussion होगा। तो ऐसे में एक प्लान बने तब जा कर के एक ओवरऑल एक ऐसा फ्रेम तो बने ना एटलीस्ट, जिसके ऊपर अलग-अलग स्टेट्स अपनी ज़रूरतों को ध्यान में रख करके और फिर काम करें। मतलब एक कच्चा ढांचा तैयार हो और फिर अलग-अलग स्टेट के हिसाब से उसको इम्प्लीमेंट किया जाए कि सिचुएशन की ग्रेविटी क्या है, केसेस कितने हैं, ज़रूरत कितनी है, या फिर रूरल एरिया ज़्यादा है किसी स्टेट में, अर्बन एरियाज ज़्यादा हैं, गाँव के लोग, गाँव के बच्चे हैं वो ज़्यादा हैं। तो उस सारी सिचुएशन को देख करके फिर बाद में आप तैयार कर सकते हो। तो ओवरऑल एक कंट्री वाइड एक मॉडल फ्रेमवर्क तैयार करने की ज़रूरत है जिससे हम हमारी एजुकेशन सिस्टम को फिर से ट्रैक पे ला सकें। इसके लिए देखो, हम दूसरे कंट्रीज से जो हमारी लर्निंग्स हैं, एक्सपीरियंसेस हैं, वो हम यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहली चीज़ तो ये हमें जानना पड़ेगा कि देखो, छोटे कंट्रीज़ ने तो देखो लगभग 70 से 80% तक वैक्सीनेशन अपनी पॉपुलेशन को दे दिया है, पर क्या इंडिया के लिए पॉसिबल है इस एकेडमिक ईयर में? देखो, इसमें कोई चांसेस लग नहीं रहा है, क्योंकि इस कैलेंडर ईयर मतलब दिसंबर 2021 तक क्या वैक्सीनेशन कंप्लीट हो पाएगा, ये सवाल बहुत बड़ा है। तो ऐसे में 70-80% तक पहुंचते पहुंचते भी हमें 2022 तो हम 2022 में तो हम एंटर हो जाएंगे। तो क्या इसके लिए हम एक और एकेडमिक ईयर को लॉस लूज कर दें, ख़त्म हो जाए ये, तो ये तो बहुत बड़ा लॉस हो जाए, क्योंकि पिछली साल का पूरा गया एक साल, अब ये एक साल और चला जाएगा। तो बच्चों को जो जिन्होंने 2020 में टेंथ क्लास का एग्ज़ाम दिया था वो तो ट्वेल्थ पास वैसे ही हो जाएंगे, या फिर ट्वेल्थ तक उन्होंने बिना पढ़ाई किए अगर वो आगे बढ़ेंगे तो क्या उनका डेवलपमेंट प्रॉपर हो पाएगा? और रही सही में हमें पता है यूनिवर्सिटीज़ में higher education point of view से देखा जाए तो वहाँ पर एडमिशन के टाइम पे मेरिट्स को देखी जाती है, और मेरिट जब ट्वेल्थ पे बेस जाएगी तो आप क्या चेक करोगे वहाँ पर बच्चे के पास में? आप देखोगे एक गांव का बच्चा है, मतलब हमारे यहाँ पर सोशियो एजुकेशनली या सोशियो इकोनॉमिकली जो बैकवर्डनेस है, जो डिवाइड देखने को मिलता है कि अर्बन एरियाज़ में कहीं ना कहीं बच्चे जो हैं वो पढ़ते रहते हैं। अब अर्बन एरियाज़ में स्लम्स में जो बच्चे रह रहे हैं उनकी क्या हाल हो रहे हैं, दूसरी तरफ गांव में जो लोग रह रहे हैं उनके क्या हाल हो रहे हैं। तो ऐसे में हमें कहीं ना कहीं एक बैलेंस बनाने की ज़रूरत है जिसमें रूरल और जो गवर्नमेंट schools हैं या फिर जो कॉलेजेस हैं उनमें हमें कोई ना कोई बेटर अरेंजमेंट्स करने की ज़रूरत है, कोई प्लान की ज़रूरत है। क्यों? क्योंकि जो स्कूल जिनके पास में अच्छे इंस्ट्रूमेंट, अच्छे इक्विपमेंट्स अवेलेबल हैं, या फिर अर्बन एरियाज़ में जो प्राइवेट schools लोकेटेड हैं उनके पास में तो देखो फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं, और जो बच्चे उनमें पढ़े पढ़ने आते हैं उनके पास में तो कोई ना कोई एक्सेसिबिलिटी का कोई ना कोई रास्ता रहता है। पर दूसरी तरफ सरकारी स्कूलें या फिर गाँव में जो सर, गाँव में जो schools हैं वहाँ के बच्चे और साथ में जो कॉलेज स्टूडेंट्स हैं उनके बारे में हमें अलग से सोचने की ज़रूरत है। देखो, हमने वैक्सीनेशन को 18 साल से ऊपर की सभी के लिए अलाउ कर दिया है। तो अब हमें प्रायोरिटीज़ फिक्स करने की ज़रूरत है, जिसमें टीचर्स जो हैं, स्कूल के हों चाहे कॉलेज के हों, उनको सबसे पहले हमें प्रायोरिटी में लेकर के उनको वैक्सीनेट करना होगा, और स्पेशली रूरल इंडिया में, ठीक है, क्योंकि हमने देखा अर्बन इंडिया में तो जो टीचर्स हैं उनके लिए तो ऑलरेडी फैसिलिटीज़ अवेलेबल है, वो तो ऑनलाइन क्लासेस ले पा रहे हैं, पर गांव में ये प्रॉब्लम है, तो आप उनको प्रायोरिटाइज करो। इसके अलावा आप देख सकते हो कि अभी जो रिसेंट टाइम गया है इतना बेकार गया है, जिसमें कि टीचर्स को भी इन्फेक्शन हुआ और कुछ टीचर्स ने तो मतलब अपनी ज-, अपना दम तक तोड़ दिया। और उसकी वजह क्या थी, उन टीचर्स की ड्यूटी लगा दी गई थी पंचायत इलेक्शन में। बहुत सारी रिपोर्ट देखी थी हमने यूपी में जो पंचायत इलेक्शन हुए थे उसके टाइम पे। तो ऐसे में हमें देखो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ पे ध्यान देना पड़ेगा कि एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है वो भी रीओपन हो जाए, और साथ में जो कोविड की तीसरी वेव आने का डर है, जो कि ये कहा जा रहा है कि जो बच्चों पे कहीं ना कहीं घातक हो सकती है, तो उस केस में हमें बच्चों को भी थोड़ा स्ट्रांग बनाने की ज़रूरत है। तो ऐसे में टीचर्स को तो सबसे पहले वैक्सीनेट करो, दूसरा उसके बाद में जो आपके पास में डेटा अवेलेबल है उसके हिसाब से प्लान तैयार करो। अगर हम अवेलेबल डेटा की बात करें, कितने बच्चे हैं हमारे यहाँ पर स्कूल्स में जाने वाले या बोर्ड एग्जाम देने वाले, ओवरऑल देखें तो data available point of view से देखें लगभग 3 मिलियन तो हमारे यहाँ पर स्कूल टीचर्स हैं, ठीक है, 1.3 मिलियन कॉलेज और यूनिवर्सिटी टीचर्स हैं। तो ओवरऑल आप मिला करके देखो, दूसरे और स्टाफ को मिला दो तो 6 मिलियन हमारे यहाँ पर एजुकेशन सेक्टर में एम्प्लॉयज़ काम करते हैं। तो उनको आप या तो फुली वैक्सीनेट करो या पार्शियली वैक्सीनेट करो, पर उनको प्रायोरिटी में लो, क्योंकि इससे क्या होगा कि जब अब आज अगर स्पेशल ड्राइव में आज आप लेना शुरू करोगे तो मिड जुलाई तक जाते जाते आप इस टारगेट को अचीव कर पाओगे, जो कि अपने आप में प्रैक्टिकली पॉसिबल भी है, बट आपको प्रायोरिटी पे लेना पड़ेगा। फिर उसके बाद में आप देखोगे कि कुछ ना कुछ तो जो टीचर्स हैं उनको वैक्सीनेशन पहले भी लग गई होगी, जैसे जो शहरों में ले-, रह रहे हैं या थोड़े से अवेयर हैं, या फिर जैसे शुरुआत में जो स्लॉट बुक करवाने का जो प्रोसीजर था उसमें उन्होंने स्लॉट बुक करके अपना काम करवा लिया, तो ऐसे में उनको वैक्सीनेट हो, वैक्सीनेट हो गए हैं कुछ तो, और कुछ को आप कर दो, तो ऐसे में क्या हो जाएगा, आपका एजुकेशन के लिए जो मिनिमम डिमांड हम यहाँ पे देख रहे हैं वो क्या है, टीचर्स की वैक्सीनेशन, वो पूरी हो जाएगी। उसके बाद में हम आगे बढ़ सकते हैं। फिर उसके बाद में आप देखो कि टीचर्स को वैक्सीनेट कर दो अगस्त एंड आते आते, और उसके बाद में फिजिकल क्लासेस शुरू करो पहले आप 11वीं और 12वीं की, ठीक है, जो बच्चे मैच्योर हो गए हैं उनकी आप पहले क्लासेस लो। और उसके लिए model practice point of view से देखा जाए तो बहुत सारे कंट्रीज में ये किया जा रहा है कि शुरुआत में दिन में मॉर्निंग टाइम पे तो देखो 11वीं की क्लास ले लो और आफ्टरनून टाइम पे 12वीं की क्लास ले लो, एक तरीके से मतलब डिवीजन कर दिया इसमें भी, और इसमें भी सब डिवीजन और किया जा रहा है आगे।
तो ऐसे में मॉर्निंग टाइम पे तो आप इलेवेंथ क्लास रख लो और आफ्टरनून आप रख लो क्लास ट्वेल्थ का, और उसमें भी आप ये करोगे कि फिफ्टी फिफ्टी परसेंट स्ट्रेंथ को आप स्कूल में बुलाओगे। उसमें क्या होगा, और फाइव डे वीक रखोगे मंडे टू फ्राइडे। अब इसमें क्या होगा कि एक पूरे हफ्ते, एक पूरे महीने को आप चार हफ्तों में डिवाइड करते हो, तो पहले और तीसरे हफ्ते में तो आप बुलाओ फिफ्टी परसेंट बच्चों को और बचे हुए फिफ्टी परसेंट को आप बुलाओ दूसरे और चौथे हफ्ते में। तो ऐसे आप देखो इसमें साइकिल क्या सेट हो रहा है कि आप पहले हफ्ते में बुला लोगे फिफ्टी परसेंट, ये इलेवन ट्वेल्थ दोनों के लिए अप्लाई होगा क्योंकि जो सुबह का सेशन है उसमें तो आप इलेवेंथ क्लास लोगे और जो शाम वाला सेशन है, दोपहर वाला सेशन है, उसमें आप क्लास ले लोगे किसकी, ट्वेल्थ की। तो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट स्ट्रेंथ को बुलाओ, नंबर एक बात। दूसरी, फिर इसके बाद में उसमें फिफ्टी फिफ्टी परसेंट इलेवेंथ की, फिफ्टी परसेंट ही ट्वेल्थ की। अब आप एक फिफ्टी परसेंट सेक्शन को बुला लोगे इलेवेंथ और ट्वेल्थ की, कि किसको, मंडे को, sorry Monday to Friday first और थर्ड वीक में, और दूसरे बचे हुए फिफ्टी परसेंट को बुला लोगे सेकंड और फोर्थ में, मतलब वन टू थ्री फोर। यहाँ पर ट्वेल्थ का फिफ्टी परसेंट एक आ जाएगा और फिर इसी और मॉर्निंग सेशन में इलेवेंथ का फिफ्टी परसेंट आ जाएगा। फिर दूसरा जो वीक आ जाएगा, फर्स्ट वीक के बाद में दूसरा वीक, उसमें जो रिमेनिंग सेकंड जो फिफ्टी परसेंट बचे हुए हैं ना, उनको बुला लो इलेवेंथ और ट्वेल्थ के, वही शेड्यूल अपना मॉर्निंग और आफ्टरनून वाला। फिर आप फर्स्ट वाले फिफ्टी परसेंट को तीसरे वीक में बुला लो और ऐसे ही आप बुला लो फोर्थ वीक में सेकंड वाले फिफ्टी परसेंट को। तो ऐसे आप देखो कि आप एक हफ्ते के अंदर फाइव डे वीक रख रहे हो तो दो सेशंस के बीच में नौ दिन से ज़्यादा का गैप बन जाएगा ईजिली। अब इससे क्या हो जाएगा, देखो यहाँ पे कि आप नॉर्मली क्वारंटीन पीरियड देखते हो तो नौ दिन का आजकल मानने लग गए। तो अगर कोई बच्चा इन्फेक्टेड होता भी है तो बोलो उसको नाइन नौ दिन का घर पे रहने का मौका मिल जाएगा और वो रिकवर हो जाएगा। तो ऐसे में ट्रांसमिशन की जो चेन है वो भी टूट जाएगी और बच्चों की पढ़ाई भी नहीं टूटी। एकदम इनोवेटिव आइडिया है, ठीक है। दूसरी तरफ आप देखो स्कूल्स को जिनके पास में ऑनलाइन टीचिंग फैसिलिटी अवेलेबल है उनको तो देखो ऑफलाइन फिजिकली आने की ज़रूरत है नहीं, क्योंकि बच्चों को पहले वैक्सीनेट करवाना ज़रूरी है, उनकी सेफ्टी ज़रूरी है, टीचर्स के साथ में फिर बच्चों की भी ज़रूरत है, ठीक है। तो ऐसे में अगर ऑनलाइन फैसिलिटी स्कूल में अवेलेबल है तो जल्दबाजी करो मत। और साथ में ये भी देखना ज़रूरी है स्पेशली उन डिस्ट्रिक्ट में जहां पर केस की जो ये जो कोविड नाइन्टीन की जो केसेज हैं वो हर दिन दो से तीन परसेंट पॉजिटिविटी रेट आपको दिखाई दे रही है, तो उस, उससे ज़्यादा, ठीक है, दो से तीन परसेंट से कम अगर पॉजिटिविटी रेट आ रही है ना तो आपको ज़्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है, तो, तो आप फिजिकल क्लासेस कंडक्ट कराओ और ये मेथड हमारे पास में अच्छा है। पर अगर दो से तीन परसेंट ज़्यादा, दो से तीन परसेंट की पॉजिटिविटी रेट है या उससे ज़्यादा है तो उस केस में उन डिस्ट्रिक्ट्स में आप एक बार अभी भी हॉल्ट पर रखो, पहले आप सेफ्टी इंश्योर करो, केसेस को कंट्रोल में लेकर के आओ। तो कहने का मतलब है कि फोकस्ड एफर्ट अगर किया जाएंगे वैक्सीनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, तो कहीं ना कहीं आराम से ये चीज़ अचीव हो सकती है। दूसरा, आप ज़्यादा ध्यान उन पे दो जो बच्चे 2003 या 2003 के पहले के जन्म लिए हुए हैं, समझ गए, जिनकी उम्र आप यहाँ पर सीधा देख लो, आप 18 साल या 18 साल से ज़्यादा उम्र हो गई, सीधी सी बात है, ठीक है। तो उन बच्चों को आप प्रायोरिटी पे लेकर के उनको वैक्सीन, अठारह नहीं सॉरी 2003 के बाद की पहले की बात की जा रही है, मतलब कॉलेज स्टूडेंट्स हैं उनको तो कम से कम वैक्सीनेट ही करो आप जल्दी से जल्दी, ठीक है, जो कॉलेज में पढ़ रहे हैं बच्चे या इलेवन ट्वेल्थ में जो बच्चे पढ़ रहे हैं उन पे। अब बात करते हैं इंडिया में बोर्ड एग्जाम्स की। देखो, क्लास ट्वेल्थ में जो बोर्ड एग्जाम होता है एक माइलस्टोन का काम करता है, जिसमें आज अगर देखें तो 10 मिलियन स्टूडेंट्स एग्जाम देते हैं हर साल। लगभग लगभग 1 करोड़ बच्चे जो हैं वो ट्वेल्थ का एग्ज़ाम देते हैं, बोर्ड्स एग्ज़ाम, चाहे वो अलग अलग स्टेट्स में दो चाहे सेंट्रल बोर्ड का एग्ज़ाम दो। तो इससे क्या होता है कि वो इस एग्ज़ाम के बेसिस पे अपने फ्यूचर करियर के बारे में सोचना शुरू करते हैं और उसके हिसाब से वो आगे बढ़ते हैं। बट पेंडेमिक ने क्या कर दिया, कहीं ना कहीं इसमें परेशानी कर दी और सेंटर ने इसी को चलते एग्जामिनेशन को कैंसिल कर दिया। अब बात यह आ जाती है कि हम ये ट्वेल्थ का जो बोर्ड एग्जाम में जो स्टैंडर्ड फिक्स किया हुआ है, जिसके बेसिस पे हायर एजुकेशन में बच्चे अपनी एजुकेशन परस्यू कर सकते हैं, परस्यू कर सकते हैं, तो वहाँ पर क्या आप स्टैंडर्ड फिक्स करोगे जिसके चलते बच्चों को आप मौका दे सको। देखो, स्टूडेंट्स की सेफ्टी इंश्योर करना हमारे लिए इंपॉर्टेंट है और पेरेंट्स की भी ये ड्यूटी है अपने आप में। तो जो डिजिटल डिवाइड जिसका सामना किया जा रहा है, एक तरफ जहाँ पे बच्चे ऑनलाइन पढ़ पा रहे हैं, दूसरी तरफ नहीं पढ़ पा रहे हैं, तो नहीं पढ़ने वाले बच्चे वो हो गए जो अंडर प्रिविलेज्ड चिल्ड्रन हैं या रूरल एरिया से बिलोंग करते हैं या जो अर्बन एरिया में जो गरीब बच्चे हैं वो हो गए, तो वो कहीं ना कहीं अपने आप को डिसएडवांटेज्ड फील करेंगे अगर आप ट्वेल्थ के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से या ट्वेल्थ के मार्क्स के बेसिस पे देखोगे। क्यों? क्योंकि उन लोगों को तो कोई एक्सेसिबिलिटी थी नहीं, उन्होंने तो पढ़ाई की नहीं, तो वो कैसे स्कोर कर पाएंगे। अगर आप एक अच्छी प्राइवेट स्कूल के स्टूडेंट को कंपेयर करोगे स्लम्स में रहने वाले एक बच्चे के साथ में, तो वो कहीं ना कहीं आपको एक डिजिटल डिवाइड को हमें बैलेंस करने की ज़रूरत है। तो ऐसे में ऑनलाइन टीचिंग जिनके पास में नहीं है वो हैंडीकैप्ड ना फील करे, उसके लिए हमें कुछ और करने की ज़रूरत है। देखो, स्टेट्स ने कुछ ने तो देखो डिसाइड किया, अगर कुछ स्टेट्स मान लो कि एग्जाम कंडक्ट करवाने करवाने का डिसाइड भी कर लेते हैं, चलो सेंट्रल गवर्नमेंट ने तो मना कर दिया कि हम नहीं कराएंगे, पर मान लो स्टेट्स मान जाते हैं, तो ऐसे में वो कैसे इंश्योर कर पाएंगे कि इन स्टूडेंट्स की सेफ्टी भी इंश्योर हो और उसके बाद में उनको कोई प्रॉब्लम मतलब एग्ज़ाम भी अच्छे से कंडक्ट हो जाए। तो इसके लिए क्या बता रहे हैं कि आप एग्ज़ाम कंडक्ट करवाने का तरीका आप यहाँ पे बिल्कुल बढ़िया एकदम फ्लो में बता रहे हैं कि अगर कोई एग्ज़ाम कराने की फाइनलाइज भी करे ना तो आप कैसे करोगे स्टेट्स में। Number one, shortest possible time के अंदर आप एग्ज़ाम कंप्लीट करा दो, ठीक है, शॉर्टेस्ट पॉसिबल। उसमें आप देखो कि मैक्सिमम छः दिन में तो एक एग्ज़ाम पूरा कंप्लीट हो जाए, मतलब छः पेपर लो चाहे कैसे भी करो आपके हिसाब से, छः दिन से ज़्यादा लंबा मत खींचो, एक वीक से ज़्यादा एग्ज़ाम मत कराओ। दूसरा जो सजेशन है that is कि एग्ज़ाम अगर आप कंडक्ट कराते हो तो वो दो घंटे से ज़्यादा लंबा नहीं होना चाहिए।
और मल्टीपल सेशंस में एग्जाम कराओ, जैसे कि एक दिन के अंदर आप 3 एग्जाम कंडक्ट कराओ, 9 से 11, 12 से 2 और 3 से 5, दो दो घंटे की एग्जाम हो गई और सबके बीच में एक एक घंटे का टाइम मिल गया। तो जो सेशन आपको इन दोनों सेशन, दो एग्जाम्स के बीच में मिल रहा है, उस टाइम पर जहां पर भी एग्जाम आप कंडक्ट करा रहे हो उन एग्जाम हॉल्स को सैनिटाइज करवाओ, ठीक है। तीसरा सजेशन, सभी टीचर्स जो कि एग्जाम में ड्यूटी पे आ रहे हैं उनको या तो फुल्ली वैक्सीनेट करके भेजो या फिर पार्शियली वैक्सीनेट करके भेजो। उससे क्या होगा कि वो तो कम से कम इम्यून रहेंगे, क्योंकि बच्चों को तो आप गैप दे रहे हो कैसे भी करके, बट टीचर्स तो ऑन ड्यूटी एनी टाइम है ना, उनकी सेफ्टी भी देखनी पड़ेगी। चौथा सजेशन कि आप यही चीज़ अप्लाई कर सकते हो सेकेंडरी बोर्ड एग्जाम्स के लिए, जो टेंथ क्लास की बात है, ठीक है। पर यह ध्यान रखें कि सेकेंडरी बोर्ड एग्जाम के अंदर आप ओनली 3 से 4 सब्जेक्ट मेन सब्जेक्ट हैं उन्हीं की एग्जाम कराओ, ज़्यादा की मत कराओ। पांचवा सजेशन, सभी एग्जाम जो हैं वो स्टूडेंट्स की जो schools हैं वहीं पे कराओ, पर इन्विजिलेटर जो हैं वो दूसरे स्कूल से बुलाओ। इससे क्या हो जाएगा कि मैल प्रैक्टिसेस को आप अवॉइड कर पाओगे कि कहीं कोई गफला तो नहीं कर रहा है, कहीं कोई चीटिंग तो नहीं है, उससे बचाई जा सकती है। और फाइनली केवल 50% वेटेज जो है वो आप इस एग्जाम को दो और बचे हुए 50% प्रीवियस ईयर एग्जाम्स को दो। इससे क्या होगा कि आप बच्चे का पूरा करियर समझ पाओगे, जिससे क्या हो जाएगा, एक बढ़िया तरीके से रिजल्ट बन पाएगा। सेम चीज़ आप क्लास टेंथ के बोर्ड में भी अप्लाई कर सकते हो। और फिर बात आती है प्राइमरी और मिडिल और सेकेंडरी schools की, तो हमें यहाँ पर भी ध्यान देने की ज़रूरत है, क्योंकि अर्ली स्टेज की अगर बात करें, एक बच्चा जहाँ पर लर्निंग सीखता है तो वो चीज़ें हम बिल्कुल इग्नोर नहीं कर सकते, उन पर भी हमें ध्यान देने की ज़रूरत है। तो यहाँ पर ज़िंदगी भी बचे, बच्चे जो गांव में रह रहे हैं, जो गवर्नमेंट schools में पढ़ रहे हैं, उनकी Education भी चले। देखो फिजिकल एक्सेसिबिलिटी तो अभी इंश्योर हो नहीं पा रही है, ऑनलाइन Education की बात करो तो उनके पास में एक्सेसिबिलिटी नहीं है, गांव में इंटरनेट फैसिलिटी नहीं है, और दूसरा अगर थोड़ा बहुत भी नेटवर्क आता है तो नेटवर्क इशू है, जो इंटरनेट पेनिट्रेशन है वो बहुत कम है। तो रूरल एरियाज़ में जो गवर्नमेंट schools में जाने वाले जो बच्चे हैं, रूरल एरियाज़ में रहने वाले जो बच्चे हैं, वो देखो पहले से ही Education से तो डिप्राइव्ड हैं ही, रही सही में मिड डे मील स्कीम जैसी जो उनको न्यूट्रिएंट सप्लाई करने वाली जो स्कीम चल रही है, जैसे I C D S integrated child development scheme है, जिसके तहत बच्चों को खाना दिया जाता है दोपहर में, ठीक है। तो उससे क्या होता है, न्यूट्रिशन वैल्यू उनकी बॉडी में बनी रहती है, तो उनके मालनरिशमेंट का भी प्रॉब्लम नहीं रहती लॉन्ग टर्म में, समझ गए। तो ऐसे में न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसीज भी अभी बढ़ी है इस कोविड नाइन्टीन के चलते, जब से स्कूल बंद हुई है। तो हमें राइट टू Education को फुल फ्लेजेडली इंप्लीमेंट करने की ज़रूरत है, सारे रिसोर्सेज को कहीं ना कहीं फोकस्ड मैनर में यूज़ करते हुए। अगर हम यहाँ पर बात करें अब गाँव में क्या देखा जाता है कि बच्चे सोशल डिस्टेंसिंग इतना ज़्यादा नॉर्म्स को इतना फॉलो नहीं करते। वजह क्या है, चलो स्कूल से तो आपने मना कर दिया पर वो प्लेग्राउंड में तो जाके खेल ही रहे हैं ना। तो ऐसे में आप देखो कि 5 से 9 दिन का एक पैटर्न जो हमने प्रीवियसली डिस्कस किया है ना, उस पैटर्न के ऊपर आप काम कर सकते हो और गांव में ये का ये पैटर्न भी आप अप्लाई कर दो। और ये चीज़ प्राइमरी, मिडिल, सेकेंडरी स्कूल के लिए अप्लाई करनी शुरू करो सितंबर 2021 से, समझ गए। तो कहने का मतलब अगस्त से तो 11वीं 12वीं की एजुकेशन शुरू कर दो और फिर एक महीने बाद में सितंबर में आप शुरू कर दो 2000 ये इसकी जो छोटी क्लासेज हैं, 10वीं तक की क्लासेज हैं उनकी। तो और साथ में बोर्ड एग्जाम भी टाइम पे कंडक्ट हो जाएंगे, जो हमने 12वीं का पैटर्न देखा वही आप 10th पे अप्लाई कर दो। तो ऐसे में क्या हो जाएगा कि 200 से 300 मिलियन जो लोग हैं तब तक सितंबर तक आप देखोगे वैक्सीनेट भी हो जाएंगे, तो इससे और ज़्यादा प्रोटेक्शन आ जाएगी। तो कहने का मतलब है धीरे धीरे ग्रेजुअली अगर हम प्रोसेस पे ध्यान देंगे तो रिजल्ट हमें डेफिनेटली मिलेगा। अब बात यह आ जाती है कि वैक्सीनेशन जो है वो सेलेक्टिव और टारगेटेड मैनर में होने की ज़रूरत है, क्योंकि अभी हमारे पास में वैक्सीन शॉर्टेज भी है तो वो भी ध्यान में रखने की ज़रूरत है। और साथ में कंट्रोल्ड मैनर में schools को ओपन किया जाए, ऐसा ना हो कि जल्दबाजी में एकदम हौच-पौच होकर के एकदम ओपन कर दिया जाए और फिर उसके बाद में पता पड़े कि थर्ड वेव में बच्चों पर जो आ, मतलब अटैक होने का चांसेज है इस बीमारी का, वो कहीं ना कहीं सही साबित हो जाए और उसको एग्जर्बेट और कर दिया जाए, बढ़ा दिया जाए और ठीक है। तो ऐसे में जो हमने लिमिट देखी ना कि 2 से 3% जो पॉजिटिविटी रेट आ रही है जिन डिस्ट्रिक्ट्स में, उनमें तो बिल्कुल ही बंद करो, उनको तो अभी मत करो, वहाँ पर तो पॉजिटिविटी रेट कम आने दो। बाकी जिनमें 2 से 3% से कम पॉजिटिविटी रेट आ रही है वहाँ उन डिस्ट्रिक्ट्स में आप एजुकेशन को री मतलब रीस्टार्ट कर दो। कंक्लूजन राइटर के हिसाब से ये बोला जा रहा है कि हमें ज़रूरत है कि हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर तो इंप्रूव होना ही चाहिए, बट हमें ये डिजिटल डिवाइड को भी इम्प्रूव करने की ज़रूरत है, क्योंकि हमने देखा कि बार बार एक ही सजेशन आ रहा है एक्सपर्ट्स का कि अगर आपको इकोनॉमी को ट्रैक पे लेकर के आना है तो इंफ्रास्ट्रक्चर को बूस्ट देना पड़ेगा। तो क्यों ना आप इस डिजिटल डिवाइड को भी करेक्ट कर दो, क्यों ना आप गाँवों में जो schools हैं, गवर्नमेंट schools हैं, वहाँ पर वाईफाई फैसिलिटी अवेल करा दो, क्यों ना वहाँ पर कंप्यूटर्स की फैसिलिटी को और इंक्रीज़ कर दो जिससे कि बच्चे जो हैं वो ऑनलाइन एजुकेशन ईजिली ले पाएँ। ठीक है, तो इससे क्या हो जाएगा, जो डिजिटल डिवाइड है वो भी कम हो जाएगा, लोगों को रोजगार भी मिल जाएगा और पेनिट्रेशन भी हो जाएगा, और कहीं ना कहीं एक डिजिटल इकोनॉमी हम बनाना चाह रहे हैं ना, वो भी बन पाएगी। डिजिटल सिस्टम पे आज आप पढ़ रहे हो कितनी आसानी से, मैं कहाँ बैठ करके पढ़ाता हूँ, आप लोग कहाँ बैठ करके पढ़ लेते हो, तो वो चीज़ वहाँ पर भी अप्लाई होगी, तो उसका आउटकम हम बहुत ज़्यादा मल्टीप्लाई मल्टीप्लिकेशन फैक्टर में देख पाएंगे आगे, मल्टीप्लाई मतलब वो बहुत ज़्यादा बढ़ करके हमें फील होगा वहाँ पे, राइट। जैसे एक ज़माना था जब टीवी और रेडियोज़ के ऊपर एजुकेशन को प्रमोट करने के लिए बहुत सारे आते थे कान, वो मतलब सीरियल्स आते थे। आजकल तो आप भी देखते हो अलग अलग चैनल्स ही लॉन्च हो चुके हैं, टीवी पे राइम्स के आ रहे हैं, मैथमेटिक्स के कॉन्सेप्ट के, साइंस से रिलेटेड, ये सब चलने लग गया है। तो वो चीज़ आज का टाइम है कि गाँव में टीवी और रेडियो का पेनिट्रेशन कम नहीं है, तो आप क्यों ना टीवी और रेडियो को रिवाइवल दे दो एक, ठीक है, जिससे कि बच्चों को एंगेज तो कर करके रखो कि भैया आप घर पे रहकर भी पढ़ सकते हो। कहने का मतलब आप डिजिटल डिवाइड को कंप्लीट करो, that's okay, उसको मिनिमाइज करो, ठीक है। दूसरी चीज़ आप ये करो कि आपके पास में जो रिसोर्सेज अवेलेबल है उनका एफिशिएंट और मैक्सिमम यूटिलाइजेशन हो सके, एक ये भी ध्यान रखना है। साथ में बच्चों की जो क्रिएटिविटी है उसको हमें बनाए रखना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ये जनरेशन जो अभी इस कोविड नाइन्टीन के चलते अपने Education को प्रॉपरली नहीं कर पा रही है, उनकी जो एक पोटेंशियल है, फ्यूचर पोटेंशियल है, उसको हम प्रॉपर हार्नेस नहीं कर पाएंगे। ये यहाँ पर राइटर बोल रहे हैं। तो सजेशंस बहुत अच्छे थे, आगे चलते हैं। दूसरा आर्टिकल भी Education से रिलेटेड ही है, The Real test. इस आर्टिकल में बताया कि देखो सीबीएसई ने अल्टीमेटली फिर बारहवीं की जो एग्जाम कैंसिल कर दी वो बहुत ही ज़्यादा स्वागत योग्य है। इसी को ध्यान में रखते हुए आईएससी ने भी अपनी एग्जाम्स कंडक्ट करानी कैंसिल कर दी। बट पॉइंट यहाँ पे आ जाता है कि क्या ये टाइम हमारे पास में सही है कि हम वाकई में इस लर्निंग प्रोसेस को रिवैम्प करें, कुछ चेंज करें, क्योंकि सरकार ने कहा है कि हम बारहवीं का रिजल्ट जो है वो ऑब्जेक्टिव क्राइटेरिया बेस्ड इवैल्यूएट करेंगे। अभी तक क्लियरिटी नहीं है ऑब्जेक्टिव क्राइटेरिया क्या है, बस एक टर्म दे दिया। अब वो ऑब्जेक्टिव क्राइटेरिया में छोटा एग्जाम कराया जाएगा, प्लान ए प्लान बी हमने बार बार देखा, प्लान ए के अंदर ये बोला हुआ है, सीबीएसई के पास में जो Discussion आए हुए हैं, जो डिबेट हुई उसके अंदर कि भाई 19 मैक्सिमम सब्जेक्ट, 19 सब्जेक्ट्स आप पिक करो और उनमें आप एग्जाम करा लो, ठीक है, फिर उसके हिसाब से आप रिजल्ट तैयार कर दो। दूसरा तरीका ये बताया कि आप 90 मिनट का, मतलब डेढ़ घंटे का short answer type question paper बना करके और उनका एग्जाम ले लो बच्चों का, और उनके स्कूल के अंदर ही, उससे भी एक तरीका है। मतलब ये प्लान ऑलरेडी अवेलेबल है, पर उनमें से कौन सा पिक किया जाएगा वो एक देखने वाली बात है, और स्टेट्स का अपना अपना खुद का डिसीजन होगा कि वो क्या करना चाह रहे हैं। तो ऐसे में हमने प्रीवियस आर्टिकल में देखा, वो एक अपने आप में सजेशन है ही, तो उसमें कोविड नाइन्टीन के केसेस कितने आ रहे हैं वो एक देखने वाली बात है। पर सवाल ये है कि ऑब्जेक्टिव क्राइटेरिया बेस्ड अगर आप आ, एक तरीके से मार्क्स डिसाइड कर रहे हो तो वहाँ पर न्यूट्रलिटी और ट्रांसपेरेंसी पे बड़ा सवाल उठेगा, क्योंकि अगर एक स्कूल वो खुद से ही रिजल्ट अगर ट्वेल्थ का बनाएगी और ट्वेल्थ और टेंथ के रिजल्ट के बेसिस पे वहाँ पर स्कूल में एडमिशन आते हैं और उसी के बेसिस पे बच्चों का एडमिशन हायर Education में जो होगा, तो वहाँ पर माल प्रैक्टिसेस होने के चांसेस पूरे हैं। वजह क्या होगी? क्योंकि वो अपने रिजल्ट को बढ़ाएंगे एडमिशन्स को अट्रैक्ट करने के लिए। तो वो एक चीज़ हमें कहीं ना कहीं क्लियर करने की ज़रूरत है कि न्यूट्रलिटी, कि बच्चा जितना डिजर्व करता है उतने ही उसके मार्क्स दिए जाएं। ट्रांसपेरेंसी बरतनी चाहिए कि हमने क्या प्रोसेस अपनाया और किसके बेसिस पे किसी भी बच्चे को 90 अबव मार्क्स दिए और किस बच्चे को हमने 80 बिलो मार्क्स दिए। तो वो चीज़ कहीं ना कहीं क्लियर होनी चाहिए। एक चीज़ इलेवेंथ के जो मार्क्स हैं वो हो गए, या जो प्री बोर्ड्स के या इंटरनल असेसमेंट में आप देखते हो जो भी एग्जाम्स लगी हैं बोर्ड एग्जाम के प्रिपरेशन टाइम पे, तो वहाँ पर से अगर मार्क्स अगर आप देखते हो तो वहाँ पर फ्लॉलेस होना बहुत मुश्किल है। वजह कि कहीं ना कहीं स्कूल जो हैं वो इलेवेंथ और नाइन्थ में इतना दिमाग ही नहीं लगाती। आप भी देखते हो, आप भी पढ़ के आए हो कि क्या आपका एक्सपीरियंस रहा होगा इलेवेंथ क्लास का, ठीक है, एटलीस्ट प्राइवेट स्कूल्स में तो ठीक है, गवर्नमेंट में तो चलो फिर भी थोड़ा खींच के रखने की कोशिश की जाती है, बट बहुत रेयर होता है कि वहाँ पर इलेवेंथ में बच्चे को फेल किया जा रहा है। तो वो चीज़ कहीं ना कहीं गड़बड़ी वाली हो गई ना, तो आप कैसे असेस कर पाओगे एक बच्चे को कि हाँ वाकई में वो बहुत ही अच्छा स्टूडेंट है या वो बहुत ही बेकार स्टूडेंट है या फिर एक एवरेज स्टूडेंट है या पढ़ना चाहता है नहीं पढ़ना चाहता। तो ऐसे में एक डाइवर्सिफाइड असेसमेंट होना चाहिए इलेवेंथ ट्वेल्थ के बेसिस पे। ऐसा नहीं कि केवल ट्वेल्थ का एग्जाम नहीं हो रहा है तो आप केवल रिकॉर्ड उठाओ कर दो, नहीं, आपको ट्वेल्थ का भी असेसमेंट करने की ज़रूरत है। एक तो ये पॉइंट आ गया कि आप उसका स्टूडेंट का बैक बैकग्राउंड चेक करो अच्छे से, जो उसके पास्ट एक्सपीरियंसेस रहे हैं। साथ में आज स्कूल की बात करो, स्कूल्स की बात करो, टीचर्स स्टूडेंट्स इनकी बात करो, तो किस पर ज़्यादा फोकस करते हैं? टीच टू गेम एग्जाम, मतलब आप प्रैक्टिस करते जाओ करते जाओ करते जाओ, आप क्या हो जाते हो, रोट लर्नर बनते चले जाते हो, रटना शुरू कर देते हो और इसी पर कहीं ना कहीं फोकस कर दिया। तो ये एक टाइम आ गया है कि हम हमारे यहाँ पर लर्निंग सिस्टम को हम चेंज कर सके, जहाँ पर केवल और केवल मार्क्स के लिए जो होड़ बनी हुई है ना कि हमें हमें मार्क्स मिल जाएंगे तो अच्छा नाम हो जाएगा, सोसाइटी में भी नाम बनता है। पर एक चीज़ रियलिटी ये भी है कि अगर आप मार्क्स पे ध्यान नहीं दोगे तो कौन सा ऑब्जेक्टिव क्राइटेरिया आपके पास में अवेलेबल है जिसके बेसिस पे आप ये देख सकते हो कि ये बच्चा अच्छा है पढ़ने में, ये थोड़ा वीक है, ये थोड़ा अटेंशन दे रहा है, ये लापरवाह है। वो थोड़ा सा अभी भी उस सिस्टम के ऊपर कुछ रिसर्च होनी, कुछ आउटकम निकलना थोड़ा सा टाइम देने वाली बात है और उस पर काम करना चाहिए। देखो हमारी जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी है ना, वो खुद ये सजेस्ट करती है कि हमें ये जो मार्क्स वाला सिस्टम है ना, इससे थोड़ा सा चेंज होना चाहिए और कम से कम जो हायर एजुकेशन में एंट्री होती है, हायर एजुकेशन के लिए जो कॉलेज में, यूनिवर्सिटीज़ में, तो वहाँ पर बोले मेरिट की बजाय अब कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस एग्जाम्स होने चाहिए। जैसे कि आप देखते हो ना मेडिकल में या फिर इंजीनियरिंग के लिए, आईआईटीज़ के लिए, इनके एडमिशन के लिए आप देखते हो नीट का एग्ज़ाम, जेई का एग्ज़ाम, ये एग्ज़ाम्स क्या है? बच्चे के ट्वेल्थ में कितना भी स्कोर हो कोई मैटर नहीं करता, अगर वो अच्छा परफॉर्म कर रहा है स्कोर तो आ जाओ, एंट्री मिलेगी उसको। तो कहने का मतलब ये हो गया कि जब भी आपको अपॉर्चुनिटी, अभी एक क्राइसिस है, अब इस क्राइसिस को हम अपॉर्चुनिटी बना सकते हैं। तो ऐसे में केवल और केवल एक मार्क्स के बेसिस पे अगर देखा जाए तो उसको हमें थोड़ा सा ठीक करने की ज़रूरत है, ठीक है ना। दूसरी चीज़ हो गई सोशियो इकोनॉमिक और रीजनल बैकवर्डनेस के बेसिस पे देखो तो एक गांव का बच्चा शहर के बच्चे के साथ कैसे कम्पीट करेगा, बहुत बड़ा सवाल है। इसके से रिलेटेड मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ कि नीट एग्ज़ाम होता है, नीट एग्ज़ाम थ्रू आउट इंडिया पूरे मेडिकल कॉलेजेस के लिए एक साथ कराने का प्रोविज़न है, ठीक है। तो तमिलनाडु ने इसको इम्प्लीमेंट करने से बिल्कुल मना कर दिया शुरुआत में कि हमारे यहाँ पर गाँव में जो लोग बच्चे रहते हैं उनके पास में इतनी एजुकेशन नहीं है जो कि शहरों के बच्चों के साथ में कम्पीट कर सके। तो ऐसे में अगर गाँव के बच्चों को अपॉर्चुनिटी प्रॉपर नहीं मिली तो क्या वो डॉक्टर नहीं बनेंगे? तो उन्होंने ये कहा कि हम स्टेट लेवल पे हमारा खुद का सेपरेट एग्जाम ही कंटिन्यू रखेंगे। वो बात अलग है कि फिर उसके बाद में सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा लगातार प्रेशर बनाया गया तो अल्टीमेटली तमिलनाडु ने अभी शायद एक्सेप्ट कर लिया है वो। पर पॉइंट यहाँ पर यह आ जाता है कि आज के टाइम पे डिजिटल डिवाइड भी आप देख रहे हो, रही सही में एजुकेशनल सिस्टम में भी कितना ज़्यादा गैप है, स्ट्रेटिफाइड एजुकेशनल सिस्टम है कि अपर लेवल, लोअर लेवल, ये अच्छी स्कूल है, ये कम स्कूल, कमतर स्कूल है, वो चीज़ें कहीं ना कहीं परेशानी का कारण बन जाती हैं एक बैकवर्ड एरिया से बिलोंग करने वाले बच्चे के लिए कम्पीट करने में, जब वो एक फॉरवर्ड एरिया के बच्चे से कम्पीट करेगा। तो ऐसे में कहीं ना कहीं एक बैलेंस बनाने की ज़रूरत है। और उसमें एक तो देखो यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन के लिए मार्क्स की बजाय एक तो सजेशन ये दिया जा रहा है कि आप कंप्यूटर एक एंट्रेंस एग्जाम करा लो, दूसरा डिजिटल डिवाइड को करेक्ट कराना है वो हमने देख ही लिया। इसके अलावा आप 100% स्कूल के असेसमेंट पर भी रिलाई करते हो तो भी मुश्किल है। बाकी हमने सजेशन देख लिए कि क्या किया जा सकता है एग्जाम कंडक्ट कराने के लिए प्रीवियस आर्टिकल में। तो ये दोनों आर्टिकल हमने मर्ज करके इसीलिए पढ़े क्योंकि दोनों एजुकेशन से रिलेटेड थे, दोनों का पॉइंट एक ही था, बट डायरेक्शन थोड़ी सी हल्की सी डिफरेंट थी, थोड़ा सा पर्सपेक्टिव ब्रॉड हो गया आपका। आगे चलते हैं। और सॉरी वो थोड़ा सा मिस्टेक हो गई थी। हाँ, नेक्स्ट आर्टिकल अपना downplaying the external threat. Article को लिखा गया है, ये मल्टी राइटर आर्टिकल है जिसमें राइटर्स के नेम आप देख सकते हो, कंवल सिब्बल, श्यामला बी कौशिक, ऐसे ही वीना सिकरी और एक देख सकते हो बसवंती मुखर्जी। ये अलग अलग आर्टिकल्स इनके द्वारा लिखे गए थे। ये सारे एक्सपर्ट्स हैं फॉरेन अफेयर्स में, ठीक है। तो इन इनके द्वारा अलग अलग आर्टिकल लिखे गए तो उनको समराइज करके यहाँ पर Indian Express ने हमारे सामने पेश किया है। तो देख सकते हो आप यहाँ पे कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की जो एक्सटर्नल अफेयर पॉलिसीज़ हैं उनको अभी बहुत ज़बरदस्त तरीके से क्रिटिसाइज़ किया जा रहा है, जबकि क्रिटिसाइज़ करने वाले वो ही लोग हैं जो किसी ज़माने में यही पॉलिसीज़ पे काम किया करते थे, मतलब अपोजिशन पार्टीज़ यहाँ पे, या फिर दूसरे जो लोग जो कहीं ना कहीं इसी पॉलिसी पे काम करते हैं पिछले 20 सालों के अंदर। अगर हम यूपीए मतलब यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस, जिसकी अंडर में मनमोहन सिंह जी की दो सरकारें चली, यूपीए फर्स्ट और UPA second. Similarly NDA government की अगर बात करो तो नरेंद्र मोदी जी के अंडर में एनडीए सरकार चल रही है, इसके पहले अटल बिहारी वाजपेयी जी के अंडर में भी एनडीए सरकार चला करती थी। तो एक तरफ जहां पर यूपीए ने शुरुआत की थी जिन पॉलिसीज की, उन्हीं पॉलिसीज को एनडीए कंटिन्यू कर रहा है, तो दूसरी तरफ कुछ नए ऑप्शंस भी एक्सप्लोर किए गए हैं। जैसे कि यूपीए ने शुरुआत, एनडीए की जो फर्स्ट सरकार थी अटल बिहारी वाजपेयी जी के टाइम पे, तब हम हमने 1998 में पोखरण सेकंड टेस्ट कर लिया था, तो हम क्या हो गए थे, इंडिया न्यूक्लियर स्टेट बन गया था। तो ऐसे में न्यूक्लियर डिफरेंसेस पे हमने अपने आप को बहुत स्ट्रांग बनाना शुरू कर दिया था और उसी चीज़ को कंटिन्यू करते हुए यूपीए मतलब मनमोहन सिंह जी की पहली सरकार थी, उस टाइम पर इंडिया और यूएस के बीच में न्यूक्लियर डील हो जाती है। तो कंटिन्यू वही चीज़ हो रही है। पाकिस्तान के साथ में अगर डायलॉग्स की बात की जाए तो पाकिस्तान ने जब ताज होटल पर अटैक किया और हमारे साथ में जो कश्मीर में सीज फायर वायलेशन लगातार होते रहे, तो क्या हुआ उसका रिजल्ट कि पाकिस्तान के साथ में डायलॉग्स जो हैं वो बिल्कुल बंद कर दिए और उसी इम्पैस को कंटिन्यू किया जा रहा है करंट रिजीम के द्वारा। रशिया की बात कर लो, रशिया को हम पहले भी बहुत इंपॉर्टेंटली एंगेज किया करते थे, तो आज भी एक ट्रस्टेड फ्रेंड के तौर पे हम मानते हैं। तभी तो हम यूएसए के दबाव के बावजूद S four hundred anti missile defence system जो है वो वहीं से परचेज कर रहे हैं। सिमिलरली गल्फ स्टेट्स के साथ में एंगेजमेंट शुरू हुई थी यूपीए के टाइम पे और उसी को और ब्रॉडन कर दिया गया है करंट रिजीम के द्वारा, और ज़्यादा एंगेजमेंट है। आज सऊदी अरब और यूएई इंडिया के साथ में इतने ज़्यादा एंगेज हैं कि पाकिस्तान को भी फटकार मिल चुकी है। ऐसे में यूएसए की बात करो, यूएसए के साथ में मालाबार एक्सरसाइज शुरू की गई यूपीए के टाइम पे और उसको और ज़्यादा ब्रॉडन कर दिया गया है। 2020 का जो मालाबार नेवल एक्सरसाइज हुई है उसमें जापान और ऑस्ट्रेलिया को और ऐड कर दिया। इसी तरीके से लुक ईस्ट पॉलिसी जो कि नरसिम्हा राव जी के टाइम पे नाइनटीन नाइंटीज़ में शुरू हुई थी, उसको और ज़्यादा ब्रॉडन करके अभी क्या कर दिया गया, एक्ट ईस्ट पॉलिसी बना दिया गया है। इसी के साथ में आप देखो जापान के साथ में हमारी एंगेजमेंट इतनी शानदार है कि इंडो पैसिफिक नाम से एक नया ही कॉन्सेप्ट उभर के आ गया, जो कि जापान के ही प्राइम मिनिस्टर शिंजो अबे ने 2007 में अपनी तरफ से कहा था कि हाँ, हमें साथ में आना चाहिए इंडो पैसिफिक रीजन में, क्योंकि चाइना का राइज उस टाइम पे कंटिन्यू हो रहा था और जापान को इस चीज़ का पूरा आभास था कि कहीं ना कहीं चाइना प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। तो आज उसी के चलते क्वाड है वो बन गया और इंडिया बहुत एक्टिवली पार्टिसिपेट कर रहा है। इसके अलावा नेबर्स की बात करें तो नेबर्स के साथ में भी हमारी एंगेजमेंट बहुत बढ़िया है। मैरीटाइम सिक्योरिटी की बात करो इंडियन ओशियन रीजन के अंदर, जहां पर सागर जैसे इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट्स जो हैं वो सरकार के द्वारा चलाए जा रहे हैं कि जो इंडियन ओशियन लिटोरल स्टेट्स हैं, मतलब इंडियन ओशियन से जो अपनी एक तरह की समुद्री सीमाएं जो शेयर करने वाले जो स्टेट्स हैं, कंट्रीज हैं, उनके साथ में हमारी एंगेजमेंट देखो। वेस्टर्न इंडियन ओशियन वाटर्स की अगर बात करें, इसका मतलब हो गया अरेबियन सी की बात करो, वहां पर हम फ्रांस के साथ में एंगेज कर रहे हैं लगातार। गल्फ कंट्रीज जो हैं वो अपने नेवल बेसिस को ओपन करके बैठे हैं कि इंडियन नेवी इजीली उनको एक्सेस कर सके, इससे ज़्यादा एंगेजमेंट और क्या होगी। इसके अलावा आसियान कंट्रीज के साथ में हमारे एंगेजमेंट लगातार है, रिलेशन जो है बहुत इंप्रूव हुए हैं। इसका सबसे बढ़िया एग्जांपल है कि रिपब्लिक डे सेलिब्रेशन ऑफ 2018 पे जब चीफ गेस्ट के तौर पे आसियान के जो लीडर्स हैं उनको बुलाया गया तो दसों के दसों लीडर्स वहां पर प्रेजेंट थे, क्योंकि आसियान जो है वो साउथ ईस्ट एशियन एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें 10 कंट्रीज मेंबर हैं और उनके दसों के दसों के जो लीडर थे वो प्रेजेंट थे। साथ में इंडो अफ्रीकन समिट की बात करो, शुरुआत की गई थी 2008 में और आप देखोगे कि 2015 का जो समिट हुआ उसमें 41 अफ्रीकन लीडर्स पार्टिसिपेट कर रहे थे। ऐसे ही आगे देखो यूरोपियन यूनियन के साथ में एंगेजमेंट शुरू हो गई थी यूपीए के टाइम पे, बातचीत होनी शुरू हो गई थी फ्री ट्रेड एग्रीमेंट को लेकर के। तो जब ये सिक्सटीन्थ इंडिया इंडिया यूरोपियन यूनियन लीडर्स की वर्चुअल समिट हुई है ना अभी रिसेंटली 21 मई को, उसमें 27 लीडर्स सारे के सारे प्रेजेंट थे। मतलब यूरोपियन यूनियन में 28 मेंबर्स हुआ करते थे, जैसे ही ब्रेग्जिट हुआ यूके बाहर निकल गया तो अब उसमें 27 कंट्रीज हैं, तो 27 कंट्रीज के सारों के लीडर्स वहां पे प्रेजेंट थे। तो इससे ज़्यादा और क्या एंगेजमेंट। इसके अलावा फ्री ट्रेड एग्रीमेंट पे एक तरीके से नेगोशिएशंस को रिज्यूम करने की बात भी हो गई है यूरोपियन यूनियन के साथ में। तो दूसरी तरफ यूरो, यूरोपियन यूनियन से बाहर निकलने के बाद, ब्रेग्जिट करने के बाद में यूके के साथ में हम एनहेंस ट्रेड पार्टनरशिप के ऊपर भी काम कर रहे हैं। तो ये चीज़ें क्या शो कर रही है कि करंट रिजीम एग्जैक्टली वही चीज़ें कर रहा है, उसी लाइन पे कंटिन्यू बढ़ रहा है जिस रिजीम पे प्रीवियस रिजीम, जिस लाइन पे प्रीवियस रिजीम हुआ करता था। तो ऐसे में क्रिटिसिज्म जो है वो कहीं ना कहीं आज के टाइम पे, जिसमें एक तो कहीं ना कहीं आप बीमारी का हाल देखो क्या हाल कर रखा हमारे देश का, दूसरी तरफ चारों तरफ से थ्रेट्स, एक तरफ पाकिस्तान, दूसरी तरफ चाइना, अपनी तरफ से चाइना ने पूरा घेरने की कोशिश की है। तो ऐसे में जो एंगेजमेंट्स हैं आप उसको लेकर के इंडिया पे अगर करंट रिजीम पे सवाल उठाते हो तो बोले ये दुखद बात है। इसके अलावा इंडियन डायस्पोरा के साथ में इतना एंगेजमेंट कि इंडियन डायस्पोरा को इतना एक्साइटेड कर दिया है कि वो अब इंडिया के लिए अपनी आवाज़ उठाने लग गए हैं। इसके अलावा आप देखोगे यूनाइटेड नेशन में 21 जून को इंटरनेशनल योगा डे के तौर पे जो सेलिब्रेशन दो होना शुरू हुआ है वो रिकग्निशन मिलाना, ऐसे में इंडिया की जो सॉफ्ट पावर है वो इंक्रीज हुई है करंट रिजीम में। अब बात करो आप चाइना को लेकर के कि चाइना में, चाइना के साथ में हमारा कॉन्फ्लिक्ट हुआ डोकलाम में भी, ठीक है, और उसके बाद में अभी आप गलवान वाले और ईस्टर्न लद्दाख वाले रीजन में आप देख पा रहे हो। तो एक चीज़ सवाल बार बार उठाया जाता है कि इंडिया जो है वो अपनी वाहवाही करने में पीछे नहीं हटता। तो बोलो डोकलाम टाइम पे जब वाहवाही की थी तो उसका रिजल्ट ये रहा था कि इंडिया से चाइना ने ज़मीन जो है वो ग्रैब कर ली थी। बट रियलिटी क्या है कि वहाँ पर इंडिया ने अपनी तरफ से भूटान को डिफेंड पूरा किया था, क्योंकि हमारी भूटान के साथ में फ्रेंडशिप ट्रीटी है। तो ऐसे में आप इस चीज़ को बिल्कुल मिस्टेकनली आप या एक्सपोज नहीं कर सकते इस तरीके से। दूसरी तरफ अगर आप बात करो कि चाइना का टेरिटोरियल एक्सपेंशन क्या इंडिया के साथ ही है, जो इंडिया इस चीज़ को लेकर के कंसर्न्ड है, या फिर इंडिया अपने साथ में अपनी जो एंगेजमेंट है, डिप्लोमेटिक एंगेजमेंट है, वो चाइना के साथ बना रखी है। तो ये तो एक्सपेंशन आप भूटान में देखो, साउथ चाइना सी में देखो, हमारे अरुणाचल प्रदेश में देखो, लद्दाख की तरफ देखो, चारों तरफ चाइना कहीं ना कहीं अपनी प्रॉब्लम क्रिएट करने की, मतलब हर तरीके से टेरिटरीज को ग्रैब करने की कोशिश कर रहा है। तो ये चीज़ें कहीं ना कहीं अंडर प्ले कर देंगी इंपॉर्टेंस, आप बिल्कुल इग्नोर कर रहे हो कि रियलिटी क्या है। अगर यूपीए गवर्नमेंट की बात करें तो अब वैसे कंपैरिजन नहीं होना चाहिए, पर हमारे सामने तो आ, हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है यहाँ पर कि आप एक कंटिन्यूअस मैनर में देखो कि इंडिया के फॉरेन रिलेशंस कैसे इमर्ज हुए हैं। कई बार अगर अनफॉर्चुनेट सिचुएशन आई जाए कि आपको ये कह दे कि प्रीवियस रिजीम और करंट रिजीम में International Relations को लेकर के आपकी क्या ओपिनियन है, सवाल ये आ गया मान लो, ठीक है, मेंस में तो आने के कम चांसेस हैं और आ भी जाए क्या पता, मेंस में नहीं आएगा वैसे, पर हाँ इंटरव्यू में ये क्वेश्चन बन सकता है, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से आप थोड़ा इसको ध्यान रखोगे।
तो देपसांग इंसिडेंट हुआ था, ठीक है, यूपीए गवर्नमेंट के टाइम पे। तो उस टाइम पर आप देखोगे तब भी तो कहीं ना कहीं आप देखोगे डिप्लोमेटिकली एंगेजमेंट करना ही पड़ा था, वही चीज़ अभी है। पर एक चीज़ अब की बार जो डिफरेंट है वो क्या कि ईस्टर्न लद्दाख में जो चाइना ने एग्रेशन दिखाया तो वहां पर डिप्लोमेटिक एंगेजमेंट तो कंटिन्यू है ही, पर साथ साथ में मिलिट्री एंगेजमेंट में ही हमें हम मिलिट्री एंगेजमेंट में भी हम पीछे नहीं हटे। आज देखो ईस्टर्न लद्दाख में पचास हज़ार से ज़्यादा ट्रूप्स जो हैं वहाँ पर डिप्लॉयड हैं। तो चाइना को कंटेन करने के लिए बिल्कुल भी हम पीछे नहीं हटे हैं, चाहे मिलिट्री की बात करो चाहे डिप्लोमेटिक एंगेजमेंट्स की बात करो। तो ये एक फॉरेन अफेयर्स में एक इंपॉर्टेंट चीज़ हमें ध्यान रखनी है। साथ में जो कैलाश रेंज है, मैपिंग हम डिस्कस कर रहे हैं, तो आप देखोगे लद्दाख लद्दाख रेंज तो हमारे यहाँ पर लोकेटेड है और उसी से थोड़ा सा साउथ ईस्ट की तरफ जाओगे तब कैलाश रेंज आता है जो कि आपके तिब्बत वाले रीजन में लोकेटेड है। तो कैलाश रेंज में इंडिया की पकड़ ज़्यादा बनी हुई है। तो ऐसे में अगर इंडिया के ग्राउंड पोजीशन को क्रिटिसाइज कोई करता है तो वो चीज़ कहीं ना कहीं गलत हो जाती है, क्योंकि आज अगर चाइना कहीं पे बैकफिट पे गया है ना तो उसकी वजह क्या है, इंडिया का कैलाश रेंज पे अपनी पकड़ बनाए रखना। ठीक है, आप देखो चाइना के गुड्स को अगर हम ये सोचें कि इंडिया के कंज्यूमर्स के लिए सही माना जाए कि हाँ बहुत सस्ते हैं, तो पर हमें थोड़ा सा समझने की ज़रूरत भी तो है ना कि हम कितना डिपेंड कर रहे हैं किसी एक कंट्री पे। हमें डिपेंडेंसी को मिनिमाइज करना है, बेनिफिट्स को मैक्सिमाइज करना है, तो उसके लिए कहीं ना कहीं हमें डाइवर्सिफाइड मैनर में सोचने की ज़रूरत है। उसके लिए हम केवल और केवल वही चीज़ है कि आज पचास पैसे का अगर फ़ायदा आप कर रहे हो तो हो सकता है आने वाले दिनों के अंदर दस रुपये का नुकसान हो जाए, तो क्या फ़ायदा है उस पचास पैसे का, सवाल वो है। तो इस परिस्थिति में हमें हमारी इकोनॉमिक और सिक्योरिटीज़ इश्यूज को आप ध्यान में रख करके फिर आगे बढ़ो। चाइना क्या कहता है कि भाई हम इकोनॉमिक एंगेजमेंट को अलग रखो और आपकी जो बॉर्डर इशू उसको अलग रखो। क्यों जी? और हमारी तरफ से क्या स्टेटमेंट जाता है कि भाई पहले आप बॉर्डर इश्यूज को सॉर्ट आउट कर लो, फिर उसके बाद में हम आपके साथ एंगेज करना चाहेंगे। क्योंकि चाइना की टेंडेंसी क्या है, क्लियर है कि चाइना है वो नया वर्ल्ड ऑर्डर तो नहीं बनाना चाहता, पर जो एग्जिस्टिंग वर्ल्ड ऑर्डर है उसको रीडिफाइन करना चाहता है। इसका मतलब क्या हो गया कि यूएसए की जो हेजेमनी डिक्लाइन हो रही है उस हेजेमनी को चाइना ग्रैब करना चाहता है, ये चीज़ है। और इस चीज़ में इंडिया बिल्कुल भी साथ नहीं देगा, क्योंकि चाइना की एमरजेंस इंडिया के लिए थ्रेट जब तक है जब तक ये बॉर्डर इशू खत्म ना हो जाए। और चाइना के पास में एक पॉलिसी आपको पता होना चाहिए, एक palm and five five finger की पॉलिसी पे काम करता है चाइना। पाम तो हो गया देखो तिब्बत जो ग्रैब कर चुका है, और फाइव फिंगर्स की बात करो तो इधर लद्दाख हो जाता है, फिर आपका नेपाल हो जाता है, फिर उसके बाद में सिक्किम, फिर भूटान और फिर बाद में अरुणाचल प्रदेश। तो ऐसे करके तिब्बत पे हो गया और बाकी इन सब के साथ में कॉन्फ्लिक्ट लगातार चल रहा है यहाँ पे। ठीक है, तो नेपाल के साथ में भी आपको पता है कितने विलेजेस ग्रैब किए, कितनी न्यूज़ आती रही है। तो ऐसे में चाइना जो है वो जी टू टाइप एक कॉन्सेप्ट बनाना चाहता है, ठीक है, जिसमें हम मतलब उस चीज़ में हम ना फंसे तो ठीक है, राइट। दूसरी तरफ इंडिया की एंगेजमेंट देखो कि चाइना को कंटेन करने के लिए या फिर हमारे इंटरनेशनल एंगेजमेंट्स। अब चाइना का हमने पूरा सिनेरियो समझा कि चाइना कहीं ना कहीं वर्ल्ड पावर बनना चाह रहा है, वर्ल्ड में अपनी खुद की पकड़ बनाना चाह रहा है, तो क्या हमने चाइना की ये जो हेजेमनी है उसको एक्सेप्ट किया? जी बिल्कुल भी नहीं। दूसरी तरफ क्या चाइना के साथ हमने एंगेजमेंट तोड़ दी? जी बिल्कुल भी नहीं। आज अब देखो हम इनवर्ड देखने की बजाय चाइना के साथ में एक्टिवली पार्टिसिपेट कर रहे हैं, चाहे वो जी ट्वेंटी हो, चाहे ब्रिक्स हो, चाहे एस सी ओ हो, संघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन हो, या फिर आप देखो ब्रिक्स की बात कर लो जिसमें ब्राजील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका, और जी ट्वेंटी की मीटिंग्स में देख लो जहां पर वर्ल्ड की टॉप ट्वेंटी इकोनॉमीज के लीडर्स बातचीत करते हैं, या फिर इंटरनेशनल सोलर अलायंस की बात करो जहां पर फ्रांस के साथ में मिलकर के पेरिस क्लाइमेट चेंज एग्रीमेंट 2015 के बाद में इंडिया ने अपने यहां पर, हमारे यहां पर गुरुग्राम में इसका हेडक्वार्टर स्टैब्लिश किया। Similarly disaster resilient infrastructure coalition की बात करो, उसमें भी इंडिया बहुत एक्टिवली पार्टिसिपेट करता है। क्लाइमेट चेंज की जब बात आती है तब इंडिया एक लीडर की तरह काम करता हुआ दिखाई दे रहा है। पहले जो इंडिया एक डिफेंसिव काम किया करता था, आज वो कहीं ना कहीं अपनी एंगेजमेंट्स को री इन्विगोरेट कर रहा है। That means एक नई एनर्जी प्रोवाइड कर रहा है। यूरोप की बात करो, इंडो पैसिफिक रीजन की बात करो, क्वाड की बात करो, इंडियन ओशन के अंदर जो सागर इनिशिएटिव चला रखा है उसकी बात करो, हर एक तरीके से इंडिया अपनी फॉरेन अफेयर्स में बहुत हद तक एनर्जेटिकली काम कर रहा है, एंगेजमेंट कर रहा है। आज अगर करंट रिजीम में प्राइम मिनिस्टर 109 देशों में विजिट, 109 राउंड करके आते हैं 60 देशों के अंदर, तो क्या उसका फायदा नहीं मिल रहा क्या? एक सवाल ये आता है कि इंडिया विश्वगुरु बनना चाह रहा है। अजी विश्वगुरु बनने के लिए तो हमारा टारगेट ये है कि हमारा जो ट्रेडिशन रहा है जिसमें, जिसको वेस्टर्न सोसाइटी के लोगों ने आकर के बिल्कुल ख़त्म कर दिया, उससे हम बचना चाहते हैं। तो ऐसे में हमें कहीं ना कहीं यूनिवर्सल वैल्यूज़ को ध्यान में रखने की ज़रूरत है, वो चीज़ हम ज़्यादा से ज़्यादा परसीव करना चाहते हैं। बट एक चीज़ है, अगर हम वाकई में वेस्ट से इस चीज़ में रिवेंज लेना चाहें तो हमें कहीं ना कहीं चाइना के साथ में भी इसको एक बार देखने की ज़रूरत है। क्यों? चाइना अगर साथ में इमर्ज होता है तो देखो कहीं ना कहीं आप ट्रेडिशनली अपने आप को ग्रो करा पाओगे, नहीं तो चाइना के साथ में हमने प्रीवियसली क्या देखा, बॉर्डर इश्यूज डिस्प्यूट में है, तो कहीं ना कहीं हमारी जो ट्रेडिशनल्स की बात की जाए, या आपने कभी सुना होगा कि इंडिया जो है वो अपनी, अपना सेक्युलरिज्म का मॉडल अलग बनाता है, ठीक है, अपनी जो सिस्टम है सिक्योरिटी की बात है, या अपने डेमोक्रेसी का अलग ही मॉडल बना के रखता है। ये चीज़ बोली जाती है कि वेस्टर्न डेमोक्रेटिक मॉडल्स के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप इंडिया की डेमोक्रेसी को देखोगे तो आप इंडिया को समझ ही नहीं पाओगे, राइट। तो उसी केस में आप यहां पर देखो कि ईस्ट मतलब एशियन कंट्रीज जो हैं उनका एक अलग ही सिस्टम है अपने आप को रूल करने का, तो वहां पर चाइना के साथ हमारी कन्वर्जेंस देखने को मिल सकती है। तो पॉइंट क्या आ रहा है कि हमने प्रैक्टिकेबिलिटी, प्रैक्टिकल अप्रोच अपनाई है यहां पर, बिल्कुल भी आइडियोलॉजिकल नहीं कि हाँ आप बॉर्डर इशू नहीं, बॉर्डर मतलब एक तरीके से हम एंगेज नहीं कर रहे हैं तो दूसरी तरफ एंगेज बहुत सारा, मतलब एंगेजमेंट बिल्कुल ही रोक दिया। अब एक तरफ देखो मल्टीलैटरल प्लेटफॉर्म्स में हम चाइना के साथ एंगेज कर रहे हैं, चाहे जी ट्वेंटी हो, ब्रिक्स हो, एस सी ओ हो, और डिप्लोमेटिक एंगेजमेंट भी है, पर हम हमारे पहले मुद्दों को सॉर्ट आउट कराना चाहते हैं, वो एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो देखो डोमेस्टिक पॉलिटिकल पर्पसेस को फुलफिल करने के लिए हर एक रूलिंग पार्टी अपनी तरफ से फॉरेन पॉलिसीज को कहीं ना कहीं यूज करती है, और ये चीज़ हमेशा से रही है, हर एक कंट्री में रही है, इसमें कोई डाउट ही नहीं है। जैसे कि डोनाल्ड ट्रंप ने इलेक्शन जीतने के लिए क्या किया जी, चाइना के साथ में बस लड़ाइयाँ कर ली, ट्रेड वॉर शुरू कर दिया, बातें शुरू कर दी कि चाइना जो है ये चाइनीज वायरस है इसके लिए, कोरोना वायरस के लिए। तो ये क्या था, इलेक्शन आ रहे थे इसीलिए तो किया गया ना। आज आप यूएसए का वॉर देखो, इराक पे अटैक किया 2003 में और वॉर वॉर ऑन टेरर किया जिसमें अटैक किया गया अफगानिस्तान में, और अब विड्रॉल कर रहा है अफगानिस्तान से। ये सारी चीज़ें हैं किससे भाई, ये सारी की सारी इंटरनल डोमेस्टिक पॉलिटिक्स ही तो है। रशिया का इंटरफेरेंस देखो यूएसए के इलेक्शंस में, वो क्यों है जी, क्योंकि दोनों के दोनों कंट्रीज कहीं ना कहीं एक दूसरे के अभी भी जानी दुश्मन बन के बैठे हुए हैं। तो ऐसे में चाइना अगर गीदड़ भपकियां देता है तो वो क्यों देता है बार बार? ये चाइना का क्या मैसेज था कि लद्दाख में एंटर हो गया, फिर बाद में फिर डी एस्केलेशन हो रहा है, अभी भी लगातार फंसा पड़ा है। इसके पीछे वजह है कि अपने लोगों के बीच में नेशनलिस्ट सेंटिमेंट्स को जगाना कि भाई चाइना जो है वो कमज़ोर नहीं है, चाइना पूरी दुनिया में किसी के साथ में कुछ भी कर सकता है, समझ रहे हो। ये जो टेरिटोरियल एग्रेशन चाइना दिखाता है तो उसके पीछे नेशनलिस्ट सेंटिमेंट्स मतलब डोमेस्टिक पॉलिटिक्स के अंदर अपनी पकड़ बनाए रखनी चाहती है जो भी रिजीम चल रही है। तो ऐसे में अभी जो कुछ भी हो रहा है, जिस परिस्थिति में हम चल रहे हैं, उसमें इस पेंडेमिक को हमें फाइट करना चाहिए, ना कि एक दूसरे को क्रिटिसाइज करना चाहिए कि आप फेल हो गए या फिर आगे बढ़ रहे हो। साथ में फॉरेन लॉबीज़ की अगर बात की जाए तो ट्रेडिशनली इंडिया जो है वो हमेशा से अपने ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में काम करता रहा है, कभी भी नैरो पर्सपेक्टिव में नहीं काम किया है, और जो सरकारें करती आई हैं उन्हीं की लाइनों के ऊपर हम कंटिन्यू करते जा रहे हैं। और अब जो मेन थीम है ना हमारे फॉरेन अफेयर्स की, वो है national interest, core national interest. हमें किससे एंगेज करने में फ़ायदा है, but issues point of view से, उसके हिसाब से हम आगे बढ़ते हैं। तो ऐसे में टांग खिंचाई करने से कोई फ़ायदे वाली चीज़ नहीं है। पॉइंट हमारा ये था, हमें फॉरेन अफेयर्स को पूरा डिटेल में जानना था पिछले 20 सालों के अंदर, 20 या 30 सालों के अंदर कि क्या ट्रैक चल रहा है। ये आपको एक समरी मिल गई है, आगे चलते हैं। लास्ट आर्टिकल है Fuel for Growth. इसमें बताया जा रहा है, देखो इकोनॉमी में अभी देखा जाए तो फिस्कल डेफिसिट गवर्नमेंट ने टारगेट किया था कि 9.5% के लगभग फिस्कल डेफिसिट रह जाएगा 2020-21 में, पर वो रहा कितना, 9.3%। इसके पीछे वजह क्या रही कि जो टैक्सेबल रेवेन्यू है ना, टोटल टैक्स कलेक्शन जो है सेंट्रल गवर्नमेंट का, वो एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा रहा। कितना रहा जी? आप देखोगे कि छः महीने के अंदर अंदर, ठीक है, पिछले छः महीने की अगर बात 2020-21 में अगर देखो तो लगभग लगभग 20.2 लाख करोड़ का टैक्स कलेक्शन किया गया है, जिसमें जो डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन है वो तो इतना ज़्यादा नहीं रहा, पर जो इनडायरेक्ट टैक्स कलेक्शन है जिसमें जीएसटी की बात, जीएसटी सेस की बात कर लो, जो कॉम्पनसेशन देने की बात की जाती है स्टेट्स को, उसकी बात करो, या फिर दूसरी तरफ जो कस्टम ड्यूटीज़ लगती हैं, एक्साइज ड्यूटी लगती है पेट्रोल डीजल पे, वो हो गया। तो ऐसे में टोटल जितना भी आप देखोगे इनडायरेक्ट टैक्स, उसमें लगभग 62% का ईयर ऑन ईयर इंक्रीमेंट देखा गया है। वजह क्या थी इसके पीछे? जो क्रूड ऑयल प्राइसेस थी वो देखो कम हुई, उसके बावजूद सरकार ने क्रूड ऑयल का, पेट्रोल डीजल के दाम कम नहीं किए, तो सरकार के पास में टैक्स कलेक्शन अच्छा खासा हुआ है। तो पॉइंट क्या आ रहा है जी कि यहाँ पर टैक्स कलेक्शन अगर आपके पास में ज़्यादा है, रेवेन्यू कलेक्शन ज़्यादा है, इसका मतलब आपके डेफिसिट्स कम हो गए, आपका घाटा कम हो गया। तो डायरेक्ट कलेक्शन तो देखो इतना ज़्यादा हुआ नहीं है, थोड़ा सा कम हुआ है, पर थोड़ा सा आप डायरेक्ट कलेक्शन की बात करो तो वो ज़्यादा हो गया है। तो ऐसे में जो सरकार के ऊपर लाइबिलिटीज थी ना कि हाँ 2021-22 के अंदर सरकार अपने ड्यूज़ को रीपे कर देगी, उसको सरकार ने 2020-21 में रीपे कर दिया। कहने का मतलब अभी सरकार के पास में फिस्कल स्पेस और बन गया है। तो ज़रूरत किस चीज़ की है? जब आपके पास में स्पेस अवेलेबल है तो देखो कोविड नाइन्टीन की पीक भी जा चुकी है, सेकेंड वेव की अगर पर्टिकुलर बात की जाए, केसेस कम होने लग गए हैं, तो अब सपोर्ट देने की ज़रूरत है। अभी हाउस होल्ड्स या फिर जो बहुत सारी कंपनीज हैं बहुत ज़्यादा डिस्ट्रेस का सामना कर रही हैं, तो ज़रूरत है कि वहाँ पर हमें सरकार को वहाँ पर सपोर्ट दें, फिस्कल स्पेस को यूटिलाइज करे, इकोनॉमी को सपोर्ट करे। देखो जो एनालिस्ट्स हैं, इकोनॉमिस्ट्स हैं, उन्होंने तो जो इकोनॉमी के लिए जो टारगेट किए गए थे, इकोनॉमी बहुत ज़बरदस्त तरीके से ग्रो करेगी, वो सारी चीज़ें, वो भी कहीं ना कहीं अब थोड़ा सा डाउन हो गया है, उन्होंने भी स्मूथ कर दिया है। रही सही में आप देखोगे सरकार के ऊपर जो कर्जा था उसमें सबसे मेन जो काम था वो था एफसीआई का, जो फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया के ऊपर जो कर्जा चल रहा था उसको भी सरकार ने मॉडरेट बना दिया। रही सही में सब्सिडी अब की बार इतनी दे दी है जिसकी अदनी कल हमने एक आर्टिकल डिस्कस भी किया था जिसमें जीवीए और जीडीपी में डिफरेंस बहुत ज़्यादा हो गया है। उसके पीछे क्या वजह बताई गई थी? उसमें वजह बताई थी कि सब्सिडी अब की बार बहुत ज़्यादा दी, क्योंकि मैंने बताया था ना GVA is equals to GDP plus subsidies minus tax, ठीक है। तो ऐसे में सब्सिडी आपने इंक्रीज कर दी तो जीडीपी पर जीवीए का असर क्या हो गया, कम हुआ कि नहीं? तो वही चीज यहां पर बताई जा रही है कि जो एक से सवा लाख करोड़ रुपए का एस्टिमेट बजट में एस्टिमेट बनाया गया था ना, इनका मतलब सॉरी सब्सिडी की अगर बात करें तो एक लाख करोड़ तक की बनाई गई थी, तो जो बढ़ा करके एलोकेशन कितना हो गया ओवरऑल 4.22 लाख करोड़, क्योंकि खाना हमने सस्ते में फ्री में दिया ना, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत हो गया, या फूड सिक्योरिटी एक्ट में हमने जो खाना प्रोवाइड किया, या जो अंत्योदय स्कीम चल रही है उस स्कीम के अंतर्गत। तो ऐसे में क्या है कि कहीं ना कहीं फूड में सब्सिडी ज़्यादा प्रोवाइड की गई है, तो वो चीज़ कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा वॉल्यूम में गई। पर हाँ, फिस्कल डेफिसिट था, जितना एस्टिमेट किया गया उससे कम है, तो स्पेस बहुत है गवर्नमेंट के पास में, उसको यूटिलाइज करना चाहिए। बाकी एक बार खुद से आप रीडिंग मार देना।
क्योंकि डेटा एनुअल है, देखना चाहो देख लो, बाकी ज़्यादा कुछ हेल्प मुझे लगती नहीं कि हो पाएगी। पर हाँ, Covid related point of view से देखा जाए तो कोविड का तो पहले कोई एक्सपीरियंस हमारे पास है नहीं, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से एक इंपॉर्टेंट हो सकता है कि इकोनॉमी पे क्या असर पड़ा। ठीक है, टैक्स कलेक्शन तो अच्छा ही रहा है फिर भी सरकार के पास में। चलिए Discussion में इतना ही था। Thank you very much for watching this video. Continue बने रहिए साथ में।